नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Reetika Sharma और मैं आप सबका वेलकम करती हूं आपके यूट्यूब चैनल में। आज हम इस चैनल पे डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों Psoriasis क्या है, Psoriasis कैसे इसको मैनेज करें, क्या चीज खाएं, क्या चीज ना खाएं और homeopathy आपको कैसे मदद कर सकता है। Psoriasis से आप लोगों को ये जान के बहुत हैरानी होगी कि तकरीबन तकरीबन एक करोड़ से भी ज्यादा लोग ऑल ओवर वर्ल्ड इससे परेशान हैं और इस बीमारी का ऑटो इम्यून डिसऑर्डर से ताल्लुकात है। जेनेटिक हो सकती है ये बीमारी, इसका एग्जैक्ट कॉज आज तक किसी को पता नहीं चल पाया है, इसलिए इसको क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी इम्यून डिसऑर्डर के अंदर रखा गया है। इस बीमारी के लक्षण क्या हैं, कैसे homeopathy इसमें आपको हेल्प करेगी, आज हम यही डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आप इसका भरपूर फायदा उठा सकें। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर और लाइक जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं। Psoriasis, Psoriasis क्या है, Psoriasis के अंदर किस तरीके के सिम्टम आते हैं? तो दोस्तों Psoriasis एक इन्फ्लेमेटरी ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, यानी कि इसके अंदर आपकी स्किन के अंदर लाल रंग के फुलावट आ जाती है, व्हाइट कलर के scales बन जाते हैं, बहुत इंटेंस burning और itching होती है और व्हाइट कलर के जो स्केल बनते हैं उसमें से व्हाइट पाउडर भी खुजाने से निकलता है। इस केस के अंदर मरीज का इतना मेंटल इरिटेशन बढ़ जाता है कि उसको किसी भी चीज में कंसंट्रेशन नहीं लग पाता है। सबसे पहला पॉइंट जो मैं क्लियर करना चाहूंगी वो ये है कि Psoriasis एक कम्युनिकेबल डिजीज नहीं है। तो आप लोगों से मेरी गुजारिश है, जो भी आपके आसपास अगर Psoriasis का मरीज है तो उससे भेदभाव ना करें, क्योंकि एक मरीज जो ऑलरेडी इतनी स्किन की तकलीफ झेल रहा है उसको इस भेदभाव से दोस्तों मेंटल और इमोशनल ट्रॉमा भी पहुंचता है। और अक्सर ये देखा गया है कि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर के अंदर स्ट्रेस एक बहुत अहम भूमिका निभाता है उस दिक्कत को बढ़ाने में। तो आप लोगों से मेरी गुजारिश है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर के जो भी पेशेंट्स हों, चाहे वो Psoriasis के हों, चाहे वो अर्टिकेरिया के हों, चाहे वो एक्जिमा के हों, उनसे थोड़ी सी आप सिंपैथी रखिए, उनको मेंटल स्ट्रेस मत दीजिए। अब शुरू करते हैं। आपने पेशेंट के सिम्टम्स तो सुने कि ये लाल रंग की फुलावट आ रही है, व्हाइट कलर का स्कैब बन जा रहा है, itching करके पाउडर आ रहा है, लेकिन ऐसा हो क्यों रहा है? तो दोस्तों हमारी जो स्किन है, ह्यूमन बॉडी की जो स्किन है, उसकी टेंडेंसी होती है कि एवरी थर्टी टू फोर्टी डेज नए सेल बनते हैं और पुराने हट जाते हैं।
यही प्रक्रिया जो Psoriasis का पेशेंट होता है उसमें थोड़ा जल्दी हो जाती है। जहां एक कॉमन इंसान, एक नॉर्मल इंसान के अंदर 30 से 40 दिन में नई स्किन आ रही है, वहीं उस इंसान में 15 दिन के अंदर ये प्रोलिफरेट हो जा रहा है और वो स्किन आ जा रही है, तो उसकी पपड़ियां निकलनी शुरू हो जा रही हैं। और ऑटो इम्यून डिसऑर्डर ये जेनेटिकली भी लिंक हो सकता है, या फिर जिन लोगों को पहले से ही डायबिटीज, हार्ट की डिसऑर्डर, किडनी के डिसऑर्डर ये सब हैं, बीपी की मेडिकेशंस पे वो लोग हैं, कार्डियक या किडनी डिसऑर्डर्स की मेडिकेशन पे वो लोग हैं, उनमें Psoriasis का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इस तरीके से स्किन का प्रोलिफरेट होना एवरी 15 टू 20 डेज बढ़ जाता है। तो इसमें क्या है कि स्किन आपकी नॉर्मल टेंडेंसी से हट गई है, कहाँ तो 30 से 40 दिन में सेल आ रहा था, अब 15 से 20 दिन में आ जा रहा है। उसकी वजह से आपको इनिशियली दिखेगा कि स्किन में इन्फ्लेमेशन आ गई, बहुत खुजली हो रही है, लाल हो गया है। कुछ दिन बाद आप देखेंगे कि पपड़ियां उतरनी शुरू हो गई हैं। उसके कुछ दिन बाद आप देखेंगे कि मोटा स्कैब बन गया है, फिर आप खुजा रहे हैं और तमाम दवाइयाँ एलोपैथी के अंदर टॉपिकल यूज, ये यूज, आयुर्वेदिक के अंदर ये, homeopathy के अंदर ये, पेशेंट इतना फ्रस्ट्रेट हो जाता है कि वो सारी पैथीज को अपना के सोचता है कि बस मैं ठीक हो जाऊं। लेकिन ऑटो इम्यून ऐसा डिसऑर्डर है जिसका एलोपैथी में कोई इलाज नहीं है दोस्तों, आपको इसके लिए homeopathy ही अपनानी पड़ेगी। इसमें भी homeopathy के अंदर क्या है, Psoriasis को जड़ से खत्म करने के लिए आपको कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन रिक्वायर्ड होती हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि homeopathy सिम्टम्स पे बेस्ड है। हर इंडिविजुअल जो Psoriasis से पीड़ित है उसकी मेडिसिन अलग होगी homeopathy में, क्योंकि एक होता है कि जनरल सिम्टम है, एक यूनिक सिम्टम है। तो आपको मैं आज कुछ ऐसी मेडिसिन डिस्कस करने वाली हूँ जो जनरली आपको Psoriasis में सिम्टमेटिक रिलीफ देंगी, लेकिन उसको जड़ से खत्म करने के लिए आपको अपने homeopathic doctor से अपॉइंटमेंट फिक्स करके उससे अपना पूरा केस कंसल्ट करना पड़ेगा, क्योंकि सिम्टमेटिक रिलीफ दोस्तों टेम्परेरी होता है और कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन अगर आप सिम्टमेटिक रिलीफ वाली मेडिसिन के साथ लेंगे तो मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आपका Psoriasis जड़ से खत्म हो सकता है। अब हम शुरू करते हैं कि क्या है मैनेजमेंट। अकेली दवाई इस केस में काम नहीं करेगी। अगर आप एक तरीके से दवाई लिए जा रहे हैं, दूसरे तरफ से आप वो सब चीज़ें खाए जा रहे हैं या वो सब काम किए जा रहे हैं जिससे कि एग्रावेशन हो रहा है, वो सिम्टम्स आपके बढ़ रहे हैं, प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो वो चीज़ काम नहीं करेगी। इस केस में, Psoriasis के केस में आपको खान पान, अपने व्यायाम और दवाई, इन तीनों का एक कॉम्बिनेशन लेना पड़ेगा, तभी आप पूरी तरीके से ठीक हो पाएंगे। अब हम डिस्कस करते हैं कि सबसे पहले क्या Psoriasis की टाइप्स हैं। सबसे पहली टाइप है गटेट Psoriasis.
ये 10 परसेंट पॉपुलेशन में आपको देखने को मिलेगा। इसमें कैसे सिम्टम आपको मिलेंगे? गटेट Psoriasis में दोस्तों पूरी पेशेंट की बैक इन्वॉल्व होती है, उसके बैक पे इन्फ्लेमेशन होते हैं, स्केलिंग हो रखी होती है, पपड़ियां उतर रही होती हैं, थिक व्हाइट स्कैब्स बन चुके होते हैं। दूसरी टाइप आती है प्लेक Psoriasis. प्लेक Psoriasis दोस्तों अक्सर आपको बोनी प्रोमिनेंस पे देखने को मिलेगा, जैसे कि स्काल्प पे, नी आपकी है, एल्बो आपकी है, एल्बो पे आपको देखने को मिल जाएगा, स्काल्प पे मिल जाएगा, नी पे मिल जाएगा। ये कैटेगरी आती है प्लेक Psoriasis. फिर एक तीसरी कैटेगरी आती है दोस्तों इनवर्स Psoriasis. इनवर्स Psoriasis आपको मिलेगा सॉफ्ट टिश्यू पे, जैसे आपके आर्म पिट हो गए, <clears throat> जेनाइटल के पास का एरिया हो गया, इसमें आपको इनवर्स Psoriasis मिलेगा। उसके बाद आता है दोस्तों pustular psoriasis. ये आपको नेल्स के अराउंड, माउथ के अराउंड मिलेगा। ये तो हो गए कॉमन टाइप Psoriasis की। अब इनके कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकते हैं? Psoriasis का कॉम्प्लिकेशन अगर आंख इन्वॉल्व हो जाती है Psoriasis के पेशेंट में तो उसको बोलते हैं ऑक्यूलर Psoriasis. वहीं अगर आपके बोनी प्रोमिनेंस या जॉइंट इन्वॉल्व हो जाते हैं Psoriasis में तो उसको बोलते हैं आर्थराइटिक Psoriasis. अब आर्थराइटिक Psoriasis दोस्तों जितने भी Psoriasis के केसेस हैं उनमें से 40 परसेंट ऐसे केसेस होंगे जिसमें बोन का इन्वॉल्वमेंट, जॉइंट्स का इन्वॉल्वमेंट हो चुका होता है। तो 40 परसेंट Psoriasis के केस में जॉइंट Psoriasis कॉम्प्लिकेशन मिलेगा ही मिलेगा। इसमें पेशेंट को जॉइंट के सारे अर्थराइटिस सिम्टम भी देखने को मिलेंगे। अब ये तो हो गया कि टाइप ऑफ Psoriasis. इनमें से जो मैंने आपको टाइप बताई कोई भी लीथल नहीं है, यानी कि डेंजरस नहीं है। सिर्फ एक Psoriasis की टाइप है जो कि बहुत डेंजरस है और मात्र तीन परसेंट पेशेंट्स में देखने को मिलती है ऑल ओवर वर्ल्ड। इसका नाम है इरिथ्रोडर्मा Psoriasis. इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, आपकी पूरी हंड्रेड परसेंट बॉडी इन्वॉल्व हो जाती है Psoriasis में, और भगवान ना करे ये किसी को हो, ये मात्र तीन परसेंट पेशेंट्स में देखने को मिलता है। ये तो हमने डिस्कस करा दोस्तों कि Psoriasis क्या है। अब हम डिस्कस करेंगे कि इसकी मैनेजमेंट कैसे करें। इसकी मैनेजमेंट करने के लिए आपको अपनी डाइट के अंदर विटामिन ए और विटामिन डी इनके सप्लीमेंट्स बढ़ाने पड़ेंगे। हर Psoriasis पेशेंट को विटामिन ए, विटामिन डी ज़्यादा लेना चाहिए, खूब सारा पानी पीना चाहिए, अल्कोहल बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, डिब्बों के पैक्ड फूड नहीं लेने चाहिए। अगर आप शौकीन हैं ऑयली फूड के, फास्ट फूड के, तो वो आपको छोड़ना होगा। आपको ब्राउन राइस बॉयल करके खाने हैं, आपको दलिया खाना है, आपको ऐसी चीजें खानी है जो सात्विक हो। आपको अंडा नहीं लेना है, आपको मीट नहीं लेना है, आपको बैंगन नहीं लेना है, आपको टमाटर नहीं लेना है और आपको मसाले नहीं लेने हैं।
बिकॉज इन सब चीज़ों से सोरियासिस ट्रिगर होता है, एग्रावेट होता है और बढ़ जाता है। तो ये तो हो गई आपकी डाइटरी मैनेजमेंट। उसके बाद क्या होता है कि अक्सर लोग नहाते टाइम सोचते हैं कि हम खूब मसल लें इसको, स्कैब आ रखा है इसको उतार लें। ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। नहाते टाइम आपको बहुत सॉफ्टली जेंटली अपने जो भी लेजन्स हैं उनको साफ करना चाहिए, कपड़े से नहीं घिसना चाहिए। नहाने के बाद अक्सर लोग तो टॉवल से पूछते हैं तो पूरी घिसड़ लगा लेते हैं, वो नहीं करनी चाहिए। सॉफ्टली जेंटली उसे रखना है, उस पर ऑयल लगाइए, क्योंकि क्या सिम्टम आता है सोरियासिस का, इंटेंस itching होती है, burning होती है और ड्राइनेस हो, बहुत ज़्यादा होती है। जितनी ज़्यादा ड्राइनेस होगी उतनी ज़्यादा खिंचाव महसूस होगा, उतनी ज़्यादा खुजली बढ़ेगी। तो आप अपने लेजन्स पे कोकोनट ऑयल लगा के उसको रख सकते हैं मॉइस्चराइज। धूप में जा रहे हैं तो सनस्क्रीन लगाएं ताकि धूप से वो जलन ना बढ़े। उसके बाद अगर आप इमीडिएटली कहीं बाहर से आ रहे हैं, आपको पसीना आया हुआ है या आप वॉक करके आ रहे हैं, तो फौरन पानी में नहाएं, साफ सुथरे ठंडे पानी से नहाएं, लूज कपड़े पहने। आप बाहर जा रहे हैं, आप घर में हैं, आप ऑफिस जा रहे हैं, आप मार्केट जा रहे हैं, आप कहीं भी जा रहे हैं, आपके लिए आपकी हेल्थ इंपॉर्टेंट है, किसी और की ना सोचे कि कोई कैसा बोलेगा, मैंने क्या पहना है, मैंने क्या नहीं पहना है। आप लूज कपड़े पहने ताकि आपके लेजन फ्रिक्शन से ना बढ़े। ये तो हुआ मैनेजमेंट। अब आते हैं हम homeopathy कैसे हेल्प करती है। Homeopathy में दोस्तों सबसे पहली मेडिसिन आती है एंटीम क्रूड। थ्री एक्स पोटेंसी में आपको ये लेनी पड़ेगी। इस मेडिसिन का क्या काम होता है कि एंटीम क्रूड जो आपका स्कैब बन चुका होता है ना, थिक लेयर आ चुकी होती है, उसको डिसॉल्व करने का ये काम करती है। इतनी बेहतरीन मेडिसिन है कि आपको इसके असर बहुत जल्दी देखने को मिलते हैं। तो ऊपर की कितनी ही वाइट थिक लेयर हो, इसको बहुत तगड़े तरीके से ये डिसॉल्व करती है। और एंटीम क्रूड बहुत अच्छा असर करती है pustular psoriasis में, जहाँ पे पस फॉर्मेशन हो चुकी हो, जहाँ पे स्कैब बन चुका हो। उसके अलावा हम लोग यूज करते हैं जिन पेशेंट्स को एकदम रैश आने शुरू हुए हैं, उन पेशेंट्स को एलुमिना 200 पोटेंसी में देने में बहुत फर्क महसूस होता है, क्योंकि अभी उनके रैश की शुरुआत हुई है, डिजीज ने प्रोग्रेस नहीं की है, जस्ट शुरू हुआ है। उसके बाद अगर pustular psoriasis केवल राइट साइड के बॉडी पार्ट्स, राइट साइड के हाथ के नाखून, राइट साइड का माउथ का एरिया, राइट साइड के पैर के नाखूनों को इन्वॉल्व कर रहा है और पस्टूल, pustular psoriasis हो रहा है, बहुत बेहतरीन होम्योपैथिक मेडिसिन है क्रोटेलस हॉरिडस। इसको दिन में चार बार लें, पंद्रह दिन लें, आपको बहुत बेहतरीन रिजल्ट्स मिलेंगे, आपकी पस सूख चुकी होगी। और एंटीम क्रूड थ्री एक्स का तो जनरल आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि वो आपके जो थिक बन गई है लेयर उसको डिसॉल्व करने में मदद करेगा।
अब अगली मेडिसिन हम आते हैं मिजेरियम पे। मिजेरियम इतनी बेस्ट मेडिसिन है दोस्तों, जो कि आपका स्काल्प का Psoriasis अगर किसी को है और जिसके अंदर अर्थराइटिक Psoriasis हो चुका है, उन दोनों ही पेशेंट को ट्रीट करने के लिए मिजेरियम 200 पोटेंसी बहुत ही रामबाण इलाज है। अक्सर आपने देखा होगा कि पेशेंट बहुत सारी दवाई लेके आपके पास आ रहा है, या जो पेशेंट्स भी देख रहे हैं मेरी वीडियो, उन्होंने 10 सोर्सेज से तमाम दवाइयां खा ली हैं लेकिन कुछ असर नहीं हो रहा है। ऐसे पेशेंट्स को पहले अपनी बैक हिस्ट्री जो मेडिसिन खाई हैं उनको एंटीडोट करके फिर आगे कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन लेनी पड़ेगी। तो ऐसे पेशेंट्स को सोराइनम 200 मेडिसिन से अपना treatment स्टार्ट करना चाहिए। उसके बाद अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन अपनी निकलवानी चाहिए जो उनकी बॉडी को सूटेबल है, जो उनकी बॉडी को ट्रीट करेगी as a whole individual. Symptomatic relief तो उन्हें मिल जाएगा कि भाई एंटीम क्रूड थ्री एक्स खाई, वो पपड़ी डिजॉल्व हो गई, ठीक है, pustular psoriasis था तो भाई इन्होंने क्रोटेलस हॉरिडस ले ली अगर राइट साइड का था। लेकिन अगर तमाम दवाइयां सालों से, बहुत से ऐसे केसेस हैं जो सालों से मेडिसिन ले रहे हैं बट ठीक नहीं हो रहे हैं, उनका ये कहना है कि अब तो जान के साथ ये बीमारी जाएगी। तो आप लोगों को मैं बता दूं कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, homeopathy से Psoriasis 100% ट्रीटेबल है, लेकिन शर्त सिर्फ इतनी है कि सिम्टोमेटिक रिलीफ पर ना जाएं। थोड़ा बहुत अगर आपकी itching burning है तो आपने डिसॉल्व कर लिया और आपने अपनी burning और itching को शांत करने के लिए मेडिसिन जैसे काली म्यूर सिक्स एक्स है वो itching को कंट्रोल करती है, ऐसी मेडिसिन ले ली, लेकिन आप अपने homeopathic doctor के पास जाएं, प्रॉपर अपना केस दें और कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन अपनी निकलवाएं और जो पोटेंसी आपकी बॉडी को सूट करेगी आपके डॉक्टर आपको देंगे। और आप यकीन मानिए अगर आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन बहुत सटीक निकली है तो 6 से 8 महीने में आप इस बीमारी से निजात पा सकते हैं। लेकिन अगर बहुत एग्रावेट हो चुका है आपका केस तो भी आप विद इन 2 इयर्स इस बीमारी से निजात पा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगली हम मेडिसिन डिस्कस करते हैं जिन लोगों को गर्मी में वो बिल्कुल ठीक रहते हैं लेकिन सर्दी में सिम्टम आते हैं, ऐसे लोगों को पेट्रोलियम 200 मेडिसिन लेनी चाहिए। अब अंत में मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूंगी कि Psoriasis क्या है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर की वजह से हुआ है, इम्यून सिस्टम का डिसऑर्डर है, इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर है। अगर आप उस पर कोई भी टॉपिकल एप्लीकेशन लगाएंगे तो वो उसे सप्रेस ही करेगी और कभी भी स्किन सिम्टम्स को सप्रेस नहीं करना चाहिए। आपको इंटरनल मेडिसिन लेनी चाहिए ताकि वो बीमारी जड़ से खत्म हो, आपकी बॉडी एक नॉर्मल सिनेरियो में आए। Homeopathy में ऐसी बहुत सी मेडिसिन है जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन है और ये जो स्किन की टेंडेंसी Psoriasis में हो जाती है कि एक्चुअली स्किन 30 से 40 दिन में सेल रीजनरेट कर रही है, बट Psoriasis के पेशेंट में जो 15 से 20 दिन में कर रही है, उस चीज़ का इलाज homeopathy में है। Homeopathy में ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन है जो उस चीज़ को फोकस करती हैं और स्किन की वो टेंडेंसी जो बढ़ गई है जल्दी जल्दी स्किन रीजनरेट करने की, उसको का, काम डाउन करती है और उसको एक स्ट्रीम लाइन पे लेके आती है। तो अगर आपको psoriasis से रिलेटेड और कोई भी डाउट है या कोई मुझसे ही अपना केस डिस्कस करना चाहता है तो यू आर मोस्ट वेलकम. आप मेरे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट बॉक्स में प्रॉपर अपना केस लिख सकते हैं, कब से आपको दिक्कत है, क्या दिक्कत है, मैं डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूंगी। नमस्कार, मिलते हैं अगली वीडियो में। मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।